नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आपका स्वागत है grand league guru पे। तो दोस्तों big match <clears throat> big match in the sense कि आईपीएल शुरू हो गया है एंड uh, चलिए शुरू करते हैं। तो पहले थोड़ा सा स्टैट देखिएगा, उसके बाद जो है एनालिसिस पार्ट पे आएंगे। फर्स्ट मैच है, अपने हिसाब से रिस्क ले लेना। स्टैट मैं दिखा दूंगा, बाकी आप लोगों के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि आप लोग कैसे खेलोगे। बट हाँ अगेन अगर बड़ा अमाउंट जीतना चाहते हो तो डेफिनेटली जो है अपना इनपुट्स जो है वो देना पड़ेगा। कॉपी पेस्ट करके बहुत ज़्यादा बड़ा अमाउंट नहीं जीता जा सकता है। अभी कौन सा कॉन्टेस्ट खेलना चाहिए, grand league, mini grand league, small league? देखो फ्रैंकली स्पीकिंग ये जो सब्सटीट्यूट रूल है, सब्सटीट्यूट रूल में जो है मेगा लीग में बहुत बार जो है झटका लग सकता है। आप लास्ट मोमेंट पे जो है आपका रैंक पीछे आ सकता है। इसीलिए इस साल मैंने कुछ डिसीजन लिया है कि जो भी कॉम्बिनेशन मैं शेयर करूंगा या जो भी कॉम्बिनेशन से मैं खेलूंगा, मैं टू फोर्टी टू वो फोर्टी फोर वाला जो कॉन्टेस्ट है जहाँ पे फिफ्टी टू मेंबर है वो वाला खेलूँगा। मतलब फिफ्टी मेंबर तक कोई ना कोई कॉन्टेस्ट आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, उसके साथ मेगा ज्वाइन कीजिएगा, ये आप कर सकते हो, ठीक है। नॉर्मल स्मॉल लीग मैं खेलता नहीं, तो नॉर्मल स्मॉल लीग मैं नहीं खेलूँगा, फिफ्टी मेंबर या ट्वेंटी फाइव मेंबर वो खेलूँगा एंड बड़े से बड़ा कॉन्टेस्ट खेलने की कोशिश करूँगा, ठीक है। अगर एक भी मैच निकल जाए तो बहुत बढ़िया होगा। और 244 में इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ क्योंकि वहाँ पे आपका पैसा जो है आठ गुना, I mean कितना, बारह गुना ऑलमोस्ट होता है, बारह गुना, ठीक है। तो बारह गुना होता है, तो that is the reason कि वो कॉन्टेस्ट मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद है। एंड अगर आपका वो उतना बजट नहीं है तो आप कोई दूसरा कॉन्टेस्ट चूज़ कर लीजिएगा जहाँ पे जो है आपका आठ से दस गुना, बारह गुना जो है रिटर्न मिल जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि अगर अगर वो पूरे टूर्नामेंट में अगर दस मैच में जीत गए तो बहुत बढ़िया जो है प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस बार जो है grand league, mini grand league and mega league के साथ वो वाला कॉन्टेस्ट मैं ज़रूर खेलूँगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड वीडियो uh, देखने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों के चैनल पे ज़रूर बुला लेना। एंड uh, कोशिश करते हैं कैसा जाता है देखते हैं। देखिए प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन कुछ इस टाइप का होना चाहिए दोनों टीम का। Faf Virat batting I mean open करेंगे, रजत पाटीदार, मैक्सी ग्रीन, उसके बाद डी के, अनुज रावत, करण शर्मा, फर्गूसन, सिराज, डयाल, ठीक है। और यहाँ पे Gaikwad, Ravindra, Rahane, Dube, Mitchell, M Ali, M S D, Jadeja, Chahar, Thakur. Pathirana नहीं होगा यहाँ पे, आ, ये होगा, क्या नाम है, अरे उन्हीं का एक है, थिक्सेना होगा, ठीक है, पाथिराना की जगह पे थिक्सेना। तो चलो अब जाके ओवरऑल हेड टू हेड की बात अगर करें <clears throat> एंड बाकी बातें करें, तबीयत थोड़ी सी डाउन है, बट फिर भी कोशिश कर रहे हैं। देखो ओवरऑल अगर बात करें तो दोनों टीम का इस पर्टिकुलर वेन्यू पे जितने भी मैचेस हुआ है वहाँ पे सी एस के जो है ज़्यादातर टाइम पे वन साइड जीती है। इवन सी एस का ओवरऑल जो रिकॉर्ड है वहाँ पे भी सी एस के का सी एस के बहुत ज़्यादा आगे है। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, नया कैप्टन है वो भी एक है। दूसरी बात यह है कि सी एस के का जो प्रॉब्लम, एक एक बात आप लोगों को बता दें, जब दो हज़ार बाईस में जब सी एस के हार रही थी, जडेजा जब कैप्टन थे, तब भी उन्होंने जो है आरसीबी के अगेंस्ट जो है उन्होंने जीता था, ठीक है। तो वो याद रखिएगा। फिर जाके शुरू करते हैं, बाकी चीज़ें बताते हैं। यहाँ पे इस ग्राउंड पे अगर आप देखोगे ओवरऑल जो बैटिंग फर्स्ट का एवरेज है वो है 163, 164। आप मान के चलो 180 जो है वो डिफेंड करने लायक मैच है। आई I mean mean, हो जाएगा डिफेंड 180 जो है उसमें डिफेंड डेफिनेटली हो जाएगा। अगर बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड देखोगे तो बैटिंग फर्स्ट का ओवरऑल रिकॉर्ड काफ़ी बेटर है, 60% है ओवरऑल मैचेस में। एंड बट यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक बात कहना ज़रूर चाहूँगा, जब टॉस होगा उस टाइम पे जो है हमें पूरा सिनेरियो पता चल जाएगा कि टॉस जीतने वाले कैप्टन जो है क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो उस हिसाब से हम लोग अपना कॉम्बिनेशन जो है चेंज कर पाएंगे, ठीक है। देन यहाँ पे जो लोग टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना चाहते हो, direct grand league guru search करो, वहाँ पे बीस हज़ार के ऊपर मेंबर मिल जाएगा, जहाँ पे नो प्राइम लिखा हुआ है, तो वही वाला चैनल ओरिजिनल है, बाकी सारे के सारे चैनल जो है फेक है। तो यहाँ पे जो है overall head to head and ground stat अगर देख लेते हैं, Virat Kohli overall head to head and ground record Virat Kohli जैसा नहीं है। विराट कोहली जैसा मतलब मोर देन फोर्टी जो है वो होता है, वो वाला विराट कोहली के साथ यहाँ पे नहीं है। अब जाके फैफ डुप्लेसी बहुत ज़्यादा वर्सेस अगेंस्ट सी एस के नहीं खेले हैं, रीज़न आप लोगों को पता है, इस इवन इस ग्राउंड पे ठीक ठाक रिकॉर्ड है। चलो then but Faf du Plessis के साथ एक एक चीज़ मैं बताऊंगा, grand league में मैं मोस्ट प्रॉब्ली फैफ डुप्लेसी को ड्रॉप करके चलूँगा। रजत पाटीदार बैक करने लायक प्लेयर है, बैक करने लायक प्लेयर है, इस मैच में नहीं तो सेकंड मैच में या थर्ड मैच में फर्स्ट डाउन पे आएंगे, बहुत बढ़िया जगह है जहां से ये अच्छा खासा स्कोरिंग कर सकते हैं। इवन कुछ मैचेस में आपको डेफिनेटली ये grand league जितवा के जाएंगे अगर बहुत बड़े ख़राब फॉर्म में फॉर्म में या अगर नहीं चले जाते हैं। मैक्सी बहुत सारे लोगों का ऑटोमेटिक पिक है, बट मेरा ऑटोमेटिक पिक तो है but automatic captain vice captain नहीं है। ग्रीन, मैं इंटरेस्टेड हूँ इस बंदे को देखने के लिए कि इनको कितना ओवर मिलता है। इवन I mean batting से तो चलो ठीक है, पच्चीस बॉल पे पचास करने वाला प्लेयर है, बट इनको बॉलिंग कितना मिलता है वो मेरे को देखने का है। देन डीके मोस्ट प्रोबेबली मैं ड्रॉप करके चलूँगा, अनुज रावत ड्रॉप करके चलूँगा, कर्ण शर्मा इस मैच में ड्रॉप करके चलूँगा, तो तीन प्लेयर ड्रॉप यहाँ से करेंगे। यहाँ पे इनको अगर ड्रॉप करते हैं चार हो जाता है। Then Ferguson, Siraj, Yash Dayal, Ferguson के जगह पे अगर जोसेफ खेल सकते हैं तो इन दोनों में जो भी खेलेंगे उनको आप ले सकते हो। सिराज, I know कि ये सिराज वो सिराज नहीं है, लेकिन किसी को बताना मत, मैं फिर भी मोस्ट प्रॉब्ली इनको grand league से ड्रॉप करने वाला हूँ। यश दयाल इस टीम के अगेंस्ट सोचने लायक पिक है कि लेंगे या नहीं। जोसेफ अगर होंगे तो डेफिनेटली मेरे कॉम्बिनेशन में होंगे। आकाशदीप अगर खेलेंगे तो डेफिनेटली ट्राइबल ऑप्शन है, जिन्होंने अभी अभी इंग्लैंड को, इंग्लैंड का टॉप ऑर्डर उड़ा दिया था, आप लोगों को याद होगा, लेकिन वो टेस्ट मैच है, वो भी एक बात है। देन ये वाला देख लेते हैं, सीएसके का देख लेते हैं, गायकवाड़ बैटिंग सेकंड बढ़िया रिकॉर्ड है, वही इस वेन्यू पे भी बैटिंग फर्स्ट अच्छे नंबर्स है, ठीक है, बट इनको मैं इस मैच में रखना चाहूँगा। इनके साथ एक चीज़ है जो मैं बताना चाहूँगा कि गायकवाड़ का सीन जो ये है कि इनिशियल मैच में ये एक्चुअली ज़्यादा नहीं चलते थे, बट इस बार शायद चल सकते हैं। वही रीज़न है कि इस बार ड्रॉप नहीं कर रहा हूँ, बट नहीं तो मैं ड्रॉप कर देता, और सबको तो ड्रॉप नहीं कर सकते हैं ना डार्लिंग। देन रचिन रविंद्र, इनको मैं लेके चलूँगा, इवन सीपीवीसी भी बना सकता हूँ। रहाणे अगेन अगेन एक बहुत बढ़िया पोजीशन पे बैटिंग करने आएंगे, अगर एक विकेट जल्दी गिर जाता है तो रहाणे आके बहुत बढ़िया कर सकते हैं। Shivam Dube again grand league के लिए बहुत बढ़िया पिक है, आ, एक आधा ओवर बॉलिंग कर सकते हैं एंड बहुत जल्दी जल्दी रन मना मना सकते हैं। फर्स्ट इनिंग इनका रन देख सकते हो, तीन इनिंग में 193, बहुत बढ़िया। देन यहाँ पे आपको जो है <clears throat> मोइन अली अगेन कहाँ पे बैटिंग करते हैं देखते हैं, इनिशियल मैच में लेंगे या नहीं थोड़ा सा डाउट है, बट लेंगे, मोस्ट प्रॉब्ली लेंगे। एमएसडी सिर्फ और सिर्फ विकेट कीपिंग का पॉइंट अगर कंसिडर कर रहे हो तो डेफिनेटली एमएसडी ठीक है, आ, क्योंकि एमएसडी से ये एक्सपेक्टेशन मत रखो कि बहुत बढ़िया बैटिंग से कर देंगे। हाँ शायद 10 बॉल पे 18 बना देंगे, लेकिन वो 10 बॉल पे 28 बनाने वाला एमएसडी आई मीन वो शायद नहीं दिखेगा। एक आधा मैच में हो सकता है बट कंसिस्टेंटली नहीं होगा जो कि पहले होता था। जडेजा अगेन ठीक ठाक रिकॉर्ड है। डी चाहर अगर खेलते हैं तो बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है, इनिशियल ओवर में स्विंग भी मिल जाता है, विकेट भी निकालते हैं इनिशियल ओवर में। अगेन ये अगर खेलते हैं और इनको अगर लेते हैं तो अपोनेंट का एक ओपनर तो डेफिनेटली उड़ाऊंगा। एस ठाकुर, एस ठाकुर को जो है ये इनको मैं अपने कॉम्बिनेशन में रखने की कोशिश करूंगा। थिक्सना, मेरे को थिक्सना के ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं होता है, जिस मैच में लेता हूँ कुछ खास करते नहीं है, जब ड्रॉप कर लेते हैं दो तीन दिन विकेट ले जाते हैं, डर डर के लेना पड़ता है या तो ड्रॉप करना पड़ता है। आ, जैसे सी एस के थोड़ा सा फेवरेट लग रहा है, बट थोड़ा सा इत्तू सा, बट हाँ ऐसा नहीं है कि आरसीबी नहीं जीतेगी, चांस है <coughs> बट फिर भी <clears throat> बाकी अगर आप देखोगे तो ठीक है, बाकी ठीक ठाक है। तो अब चलते हैं मैचअप के ऊपर। मैचअप अगर आप देखोगे तो ये रहा मैचअप, आप लोग अगेन देख लीजिएगा। यहाँ पे इतना ज़्यादा मैक्सवेल के साथ जडेजा का आप सबको पता है, बहुत बढ़िया ये एक मैचअप है। मोइन अली मैक्सवेल यहाँ पे भी एक है, सेंटनर के साथ मैक्सवेल का है, और यहाँ पे जो है आप देखोगे थिक्सना के साथ भी मैक्सवेल का लफड़ा है। रन बना है बट हाँ वो वाला है सीन है। देन क्या ग्रीन जो है बहुत ज़्यादा टेस्टेड नहीं है। डीके बाकी आप देखोगे कहाँ पे ठीक ही है।
आ, बाकी यही है ऑलमोस्ट। देन इस टीम का अगर देख लेते हैं तो अगेन आपको बहुत ज़्यादा खास कुछ दिखेगा नहीं। मोइन अली को फर्गुसन ने दो बार, यहाँ पे जोसेफ ने दो बार और तीन बार मैक्सी ने मोइन को तीन बार आउट किया है। वाह क्या बात है। तो चलो अब जाके थोड़ा सा ये वीकनेस वाला दिखा देते हैं। Kohli left arm pacer, Faf left arm pacer, Rajat उतना ज़्यादा मेजर स्ट्रगल नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि रजत पाटीदार जो है विराट कोहली से बड़ा प्लेयर है। हाँ, बहुत ज़्यादा मतलब सैम्पल साइज़ जो है उस हिसाब से नहीं है, और जिनके अगेंस्ट सैम्पल साइज़ है वो बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता। देन आपके पास लेफ्ट मैक्सी का लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, ग्रीन ये देख लीजिएगा, गायकवाड़ का वही, रविंद्र का नो मेजर स्ट्रगल, मतलब वही है, नया प्लेयर है, अभी मेजर स्ट्रगल क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये वाला जो है आई गेस की कोई और दूसरा, तो अगर किसी लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर ले रहे हो सीएसके से और अगर एक्सपेक्ट कर रहे हो कि टॉप ऑर्डर जा सकता है, तो उस कंडीशन में आप फैफ कोहली में से किसी एक को एटलीस्ट ड्रॉप करने का रिस्क जो है दे ले लेना। देन कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन थोड़ा सा हटके है, ठीक है, स्पेशली ये बॉलिंग सेक्शन आई गेस कि ये आपको बहुत ज़्यादा लोगों का जो है नहीं दिखेगा। तो यहाँ पे एमएसडी को रख रहे हैं विकेट कीपिंग का सोच के, अगर आप चाहो तो किसी दूसरे विकेट कीपर ले सकते हो, लाइक आप चाहो तो डीके को भी ले सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि आरसीबी का टॉप ऑर्डर जा सकता है, उस कंडीशन में आप चाहो तो उनको भी ले सकते हो। गायकवाड़ को रख रहे हैं, मिचेल को रख रहे हैं, क्योंकि एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कभी ना कभी भाई साहब जो है बॉलिंग करेंगे। जड्डू को रख रहे हैं, मैक्सी, यहाँ पे ग्रीन, यहाँ पे रविंद्र, तो ठीक है। अब जब आपके यहाँ पे जो है दीपक चाहर रख रहे हैं, लॉकी फर्गूसन रख रहे हैं, देशपांडे रख रहे हैं। फर्गूसन की जगह पे अगर जोसेफ खेलेंगे तो डेफिनेटली जोसेफ आ जाएंगे। एंड यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा चेंजेस आप कर सकते हो, लेकिन जो 52 मेंबर के लिए इतना आई गेस काफ़ी है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए जो टॉप चॉइसेस है, अगेन ग्रीन बहुत बढ़िया ऑप्शन है। समहाउ मेरे को लगता है कि बहुत बढ़िया grand league के लिए ऑप्शन है ग्रीन। सेकंड राउंड पे आएंगे मोस्ट प्रोबेबली, एंड बॉलिंग भी कर सकते हैं एटलीस्ट दो ओवर तो मान के चलो। uh, नहीं तो आप चाहो तो रविंद्र, मैक्सी, ये तो टॉप चॉइसेस है, आप चाहो तो बना सकते हो। जो लोग, जिन लोगों को लग रहा है कि वीके या फैफ डुप्लेसी चलेंगे, 50 प्लस मारेंगे, 60 प्लस मारेंगे, उनको बना सकते हो। वीके फैफ डुप्लेसी के बारे में क्या बताए, लेकिन अगर आप कुछ डिफरेंट ट्राई करना चाहते हो, कैमरन ग्रीन या रचिन रविंद्र बहुत बढ़िया ऑप्शन है। इस बॉलिंग सेक्शन में मैंने तुषार देशपांडे को लेकर रखा है। रीज़न वही है, लास्ट ईयर जिन्होंने मेरे साथ आईपीएल खेला था उनको मैंने बताया था देशपांडे के ऊपर धोनी बहुत ज़्यादा भरोसा कर रहे हैं, ठीक है। अभी देखना पड़ेगा इस साल जो है नया कैप्टन है तो वो गायकवाड़ जो है कितना भरोसा दिखाते हैं या धोनी गायकवाड़ को कितना ज़्यादा गाइड करते हैं, क्योंकि देश देशपांडे के ऊपर बहुत ज़्यादा धोनी ने भरोसा रखा था और लास्ट ईयर बहुत बढ़िया गया था। That is the only reason कि यहाँ पे देशपांडे को लेके मैं रिस्क ले रहा हूँ। मेरे को संभव लगता है कि देशपांडे खेलेंगे, इवन अगर सब्सटीट्यूट होके भी आएंगे और इनको मौका मिलेगा बॉलिंग करने का, पूरा मौका मिलेगा। जिनको देशपांडे नहीं लेने का है वो यहाँ से देशपांडे को हटा के मोइन को ले सकते हो, जो सेफ ऑप्शन है, बट थोड़ा सा रिस्क के साथ जाऊंगा। बाकी जो भी मैंने ऑलरेडी आपको यहाँ पे बता दिया है विथ प्लेइंग इलेवन, जो भी आपको पसंद है आप चाहो तो अपने हिसाब से ले सकते हो। लाइक आपको अगर लग रहा है कर्ण शर्मा चलेंगे तो ले लो, लेकिन एक बात यह है कि मैंने सीएसके को फेवरेट रखा है। अगर आपको लगता है कि बेंगलोर जीतेगी तो नो डाउट यहाँ पे गायकवाड़ का सीन यह है, इनिशियल मैच में नहीं चलते हैं, वो आप लोगों को याद होगा, तो उस कंडीशन में गायकवाड़ के ऊपर रिस्क ले सकते हो। एंड गायकवाड़ के ऊपर अगर रिस्क ले ले रहे हो तो डेफिनेटली इनका एक बॉलर जो है ऐड करना चाहिए। दीपक चाहर जो है, अगर आपको दीपक चाहर, अगर आप फैफ विराट दोनों को ले, ले रहे हो तो सीएसके का दीपक चाहर का उतना ज़्यादा रोल नहीं होगा, तो उस कंडीशन में दीपक चाहर को ड्रॉप कर सकते हो या देशपांडे को ड्रॉप करके किसी कोई एक और बॉलर आरसीबी के तरफ से ले सकते हो, वो आप कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आरसीबी जो है जीतेगी। तो I guess कि आपका जो इस साल का first analysis video I guess कि आपको काफ़ी सही लगा। अगर अच्छा लगा हो तो आपको क्या लगता है इस साल ट्रॉफी कौन जीतेगी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड डेफिनेटली अगर आप लोगों का प्यार रहा तो आ, जो है पूरा टूर्नामेंट कवर करने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा अलग टाइप का एनालिसिस वीडियो देने की कोशिश करेंगे। एनालिसिस वीडियो संभव नहीं हुआ तो लाइव डिस्कशन करेंगे, नहीं तो ऑडियो देंगे। कुछ ना कुछ मेरे तरफ से या मेरे टीम की तरफ से आप लोगों को दिया जाएगा। मेरी टीम मतलब वही प्रीतम है, मिश्रा जी है, कोई ना कोई आके आपको कुछ ना कुछ इनपुट्स जो है ज़रूर देंगे। तो ये है फिलहाल स्मॉल लीग के लिए I guess कि इतना काफ़ी है, आ, मतलब 52 मेंबर के लिए इतना काफ़ी है। तो thank you guys, keep supporting, keep suggesting, love you all, thank you guys.